Hey what's up everybody, this is Nakul Sagar, welcome back to my YouTube channel. Guys काफ़ी टाइम से ना मैं एक चीज़ नोटिस कर रहा हूँ यूट्यूब पे ना एक होड़ लग गई है कि हमें एक अच्छा कैमरा खरीदना है, हमें एक ऐसा मैकबुक खरीदना है जो हमारी वीडियो एडिटिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट हो और हम ना एक नेक्स्ट लेवल एडिटिंग कर पाए। लेकिन गाइस मेरा मानना ये है ना, आप सिर्फ एक जगह पे इन्वेस्ट करो जहाँ पे मैं आपको बोल रहा हूँ वो आपका दोनों काम करेगा। बेस्ट कैमरा के साथ साथ आपको best editing कहा भी एक्सपीरियंस दे देगा। मतलब इतना ज़्यादा बढ़िया ना, ये कहा जो लिख रहा है ना कभी कभार हो जाता है ऐसा, मतलब बोलते बोलते, मतलब चलो टॉपिक से नहीं भटकते। तो बात करते हैं हम अपने परफेक्ट फ़ोन के बारे में जो कि आपको परफेक्ट videography में लगने वाला है, photography में लगने वाला है, इवन दो आप उससे नेक्स्ट लेवल video editing भी कर पाओगे बिना किसी रुकावट के। गाइज मैं बात कर रहा हूँ iPhone 11 की। ये इस टाइम मार्केट में आपको थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का ईजिली किसी भी मार्केट में मिल जाएगा। अगर आप इसमें डिस्काउंट लगाते हैं तो आपको थर्टी तक भी मिल जाता है। ये इतना परफेक्ट फ़ोन है ना, मैं आपको क्या बताऊँ, इससे आप हर तरीके की videography कर सकते हो। अगर आप व्लॉगर हो तो यार मैं इसको डेफिनेटली कहता हूँ कि आप इसको परचेज़ करो। ये एक बहुत अच्छा फ़ोन निकल के आता है। इसके अंदर जो चिपसेट है वो इतना कैपेबल है ना कि आपको हाई लेवल एडिटिंग भी करने को दे सकता है। सबसे पहले अगर मैं इसके स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो गाइस इसके अंदर हमको तीन कैमरे मिलते हैं जो कि है बारह बारह एंड बारह मेगापिक्सल के। एक अगर हम बैक की बात करें तो बैक पे आपको रेयर में दो कैमरे मिलते हैं, एक है मेन कैमरा और उसके साथ मिलता है एक वाइड एंगल कैमरा। जो ये वाइड एंगल कैमरा यार इतना ज़्यादा वाइड है ना कि आपके आसपास का व्यू बहुत ज़्यादा अच्छे से कैप्चर करता है और जिसमें मुझे ऐसा लगता है कहीं में कमी नहीं है। और इवन तो जब आप वॉक करते हो ना तो इसका स्टेबलाइजेशन इतना ज़्यादा बेस्ट है, इतना ज़्यादा बेस्ट है कि आपको गिम्बल तक की ज़रूरत नहीं पड़ती। इवन तो जब मैं मैं शूट करता हूँ तो मैं इसको ऐसे ही शूट करता हूँ, मतलब मैं यहाँ पे बिल्कुल भी कोई भी ट्राईपॉड यूज़ नहीं करता। और आप मेरे वीडियो में जैसे सैम्पल्स देख रहे हो, इसके ना आप देख पा रहे हो कि यार कहीं पे भी आपको ऐसा फील नहीं हो रहा होगा कि यार मुझे ना ट्राईपॉड की भी ज़रूरत है। इवन दो आप इसकी माइक क्वालिटी चेक कीजिए और मुझे बताइए कि अब अब कैसा लगे। मैं अभी ना एक शोर वाली जगह पे जाता हूँ और then फिर आपको दिखाता हूँ कि इसकी माइक की क्वालिटी कैसी होती है। अभी ये जो वीडियो शूट हो रही है ये हो रही है iPhone 11 से ही। ये मेरा वाइड एंगल है जिसमें आप देख सकते हो कितना ज़्यादा वाइड है। देखो मैंने पूरा हाथ खोल रहा हूँ, कितना ज़्यादा वाइड है यार ये। और इवन दो जो ये रिकॉर्डिंग हो रही है इसकी, ये इसकी ओरिजिनल माइक से हो रही है, मैंने कोई एक्सटर्नल माइक इसमें कनेक्ट नहीं कर रखा। आप देख सकते हो आसपास काफ़ी ज़्यादा शोर है, उस हिसाब से कितनी ज़्यादा परफेक्ट ये आवाज़ निकाल के दे रहा है। जैसे कि आज आपने देखा कि इसकी वीडियो क्वालिटी कैसी है, मतलब मुझे को तो यार बहुत इंप्रेसिव लगती है ये। तो चलो आपने अपने घर में देखा, अभी मैं आपको कुछ फुटेजेस दिखा रहा हूँ जो आप देख सकते हो बैकग्राउंड में रन हो रही है।
ये मैंने कितने वेदर मतलब अलग अलग वेदर में आप देख सकते हो कितना ज़्यादा अच्छा लगता है। खासतौर पर बादल अगर आप शूट कर रहे हो, आपके पीछे बादल है तो वो कितने ज़्यादा सुंदर लगते हैं। अगर मैं बात करूँ यार इसे कैमरे के बारे में तो यार कैमरा ना इसका फोर के सिक्सटी एफ़ पी एस तक शूट कर सकता है और बहुत अच्छी क्वालिटी लेके आता है। इसका आउटपुट मुझे इतना ज़्यादा अच्छा लगता है कि मैं क्या ही बताऊँ। मेरे को अगर कोई बोलेगा ना कि आप एक कैमरा परचेज़ करना चाहते हैं या फिर एक iphone, तो मैं बोलूँगा कि iPhone 11 इस टाइम परफेक्ट होगा। और हाँ, अगर कुछ लोग सोच रहे हैं यार इतना ज़्यादा पुराना फ़ोन है, इसको हम कैसे कर पाएंगे यार, ये तो काफ़ी ज़्यादा आउटडेटेड हो गया। ऐसा नहीं है, एप्पल इसमें अभी भी दो साल की अपग्रेड देने वाला है, मतलब अपडेट देने वाला है इसको। मतलब दो साल तक आप बिल्कुल लेटेस्ट iphone की तरह यूज़ कर पाओगे। आपको कहीं पे भी ऐसा फील नहीं होने देगा कि ये आपके लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। मतलब यार इसकी अगर मैं बात करूँ, बस मैं इसमें एक डाउनग्रेड ये है कि इसकी जो स्क्रीन है वो एलसीडी है, एमोलेड नहीं है। तो इसमें क्या फ़र्क आता है जब आप कंटेंट वॉच करते हो तो उन्नीस और बीस का फ़र्क आता है, सिर्फ इतना ही फ़र्क है। वो भी उन लोगों को नज़र आएगा जो बहुत ज़्यादा ही कंटेंट को बहुत मतलब हाँ मतलब जो सिर्फ अपने फ़ोन में ही कंटेंट देखते हैं और बहुत ज़्यादा ये कहते हैं, ये चीज़ नोटिस करते हैं कि ये एमोलेड है, एलसीडी, उन्हीं लोगों को नज़र आएगा। सिर्फ उन्नीस बीस का अंतर है, इतना मैं पर्सनली बता सकता हूँ क्योंकि मैं अपने सारे कंटेंट इसी फ़ोन में वॉच करता हूँ। चलो कैमरा तो खैर इसके अच्छे हैं, लेकिन अगर video editing के बारे में बात करें तो हम कहाँ पे वीडियो एडिट कर सकते हैं। इसके लिए मैं आपको बता दूं कि आपके पास ना iphone बिल्कुल फ्री आई मूवीज़ देता है, वो काफ़ी अच्छा आउटपुट लेके आता है। मतलब video editing आप नॉर्मल अच्छी खासी कर सकते हो, vlog शूट कर सकते हो, उसमें आप अच्छी खासी नॉर्मल एडिटिंग कर सकते हो। लेकिन अगर आपको एडवांस चाहिए तो आपको एक एक्सटर्नल मतलब कोई भी आप जैसे एंड्रॉयड में यूज़ करते हो, पावर डायरेक्टर हो गया या फिर काइन मास्टर, आप इसमें भी यूज़ कर सकते हो और बहुत अच्छे तरीके से यूज़ होता है। यहाँ पे मैं ना आप लोगों को कोई पॉइंट्स नहीं बताने वाला था, ना ही मैं आपको कुछ ऐसा कुछ बताने वाला जैसे आप सोचो कि यार बहुत ज़्यादा टैकी वीडियो है। ये टैकी वीडियो नहीं थी, ये एक्सपीरियंस था। अगर आप लोग एक यूट्यूब चैनल खोलना चाहते हैं या फिर आपका एक ऑलरेडी यूट्यूब चैनल है और आपका बजट थर्टी थाउजेंड है इन्वेस्ट करने के लिए आपको यूट्यूब के अंदर, तो मैं बोलूँगा आप इस फ़ोन पे इन्वेस्ट कीजिए। इस पे एक बार इन्वेस्ट करोगे और आप आराम से दो साल आराम से निकाल पाओगे, जिसके अंदर video editing भी आप नेक्स्ट लेवल ही कर सकते हो। इवन दो photography भी बहुत अच्छी होती है, इसमें पोर्ट्रेट मोड है, बहुत अच्छा यूज़ होता है। उनके कैमरा के अंदर यार आपको बहुत अच्छे स्टेबलाइजेशन भी मिलते हैं। स्टेबलाइजेशन इतनी इतनी अच्छी है कि यार मैं क्या बताऊं, जब मैं वॉक करता हूँ मेरे हाथ में फ़ोन होता है, उसके बावजूद भी मुझे ऐसा फील नहीं होता कहीं से मेरी वीडियो ना बहुत ज़्यादा शेकी आ रही है। तो इस वजह से मैं इस फ़ोन को हमेशा प्रेफर करता हूँ। और मेरी जितनी भी सीरीज़ आप इस यूट्यूब चैनल पर देख रहे हो, जितना कुछ भी देख रहे हो कंटेंट, मतलब मैं उत्तराखंड गया था, पूरा उत्तराखंड का राउंड मारा मैंने, लद्दाख गया हूँ, वो सब कुछ इस फ़ोन से शूट हुआ है। आप उसका एक बार आउटपुट जाके ज़रूर देखना, आपको तब पता चलेगा कि ये फ़ोन किस लेवल की शूट कर सकता है। I hope guys आप लोगों को भी मज़ा आया होगा इस वीडियो को देखने में। मेरे को यार बहुत ज़्यादा मज़ा आता है यार आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करने में। मैं मतलब यहाँ पर कोई टैकी वीडियो नहीं शूट कर रहा था, इस वजह से मैं आपको ना सिर्फ अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ और साथ ही साथ अपनी कुछ फुटेज मैंने बैकग्राउंड में चलाई ताकि उससे आपको पता चल पाए कि यार किस लेवल का ये एक गैजेट है। मतलब मैं इसको प्रेफर करूँगा, अगर आप लोगों के पास बजट अच्छा है तो आप इसकी तरफ जाइए, ना कोई दूसरा थॉट लिए कि यार कैसा रहेगा यार मुझे इन्वेस्ट करना वगैरह कुछ। ये फ़ोन ले लीजिए, आप आराम से अपना करियर स्टार्ट कर सकते हो और अपने करियर को एक बूस्ट दे सकते हो। बहुत अच्छा। तो गाइज I hope आपको ये वीडियो पसंद, अगर पसंद आई है तो लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना, बताना कि यार ये फ़ोन कितना ज़्यादा कैपेबल है। अगर आपके पास इसको यार टेक्निकल चीज़ें जाननी है तो वो आप यार टेक चैनल पर चेक कर सकते हैं, वो आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से बता पाएंगे। इवन तो मैं बता सकता था, लेकिन यार मैंने सोचा कि ये एक्सपीरियंस ज़्यादा अच्छा रहेगा, ना कि सिर्फ टेक की वीडियो बताना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पुराना फ़ोन है, टेक वीडियोस आपको हज़ारों मिल जाएंगी। बस आज के लिए इतना ही। Thank you for watching this video guys, bye bye, take care, sayonara. और हाँ, वीडियो बनाना मत भूलना। Bye bye.